Hello everyone, good morning and welcome back to my new video. और अभी सुबह का टाइम हो रहा है और बस नहा के और जो भी भगवान जी के बर्तन है वो सारे बर्तन मैं लेके आ जाती हूँ किचन में और यहीं पे सारे बर्तन साफ़ करती हूँ और इसके बाद बस पूजा करूँगी।
तो सावन का महीना चल रहा है ना, तो सुबह सुबह नहा के पूजा करके फ्री हो जाती हूँ। और नीचे सोसाइटी में मंदिर है, वहाँ पे भी मैं जाती हूँ शिवलिंग पे जल चढ़ाने। तो पहले घर में पूजा करूँगी और इसके बाद मैं नीचे सोसाइटी वाले मंदिर में जाऊँगी। तो यहाँ जो भगवान जी का स्नान है वो मैंने करा दिया है और अच्छे से भगवान जी का श्रृंगार कर दिया है। और इसके बाद बस घी का दीपक जलाया और धूप बाती लगा दी है और जो घर की पूजा है वो हो गई है। घर की पूजा करने के बाद अब मैं जाऊंगी मंदिर। तो मंदिर मेरी सोसाइटी में ही है और हमें ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं होती है। और वहाँ पे शिवलिंग है तो पहले मैं शिवलिंग पे जल चढ़ाऊंगी। और सावन का महीना चल रहा है तो पूरे सावन भर मैं शिवलिंग पे जल चढ़ाती हूँ। और सावन में ना शिवलिंग पे जल चढ़ाओ बहुत ही अच्छा होता है। और जब और जब सोसाइटी में ही मंदिर है, हमें कहीं बाहर जाने की ज़रूरत भी नहीं है, तो फिर वैसे मैं डेली ही जाती हूँ, आलस नहीं करती हूँ। और अब यहाँ पे मैं बनाऊंगी चाय और नाश्ता। तो यहाँ सबसे पहले मैं गैस पे चाय रख देती हूँ, पहले चाय वगैरह पी लें। और नाश्ते में मैं बनाऊंगी बेसन के चीले। तो सुबह से अभी कुछ भी नहीं बना है, बस अभी बस चाय और नाश्ता से मैं स्टार्ट कर रही हूँ। और आज रियान को स्कूल भी नहीं जाना था तो इसलिए कुछ भी नहीं बना है, वरना रियान के लिए कुछ ना कुछ मैं बनाती टिफ़िन के लिए। और रियान की दो दिन की है छुट्टी, तो इनकी घर से ही ऑनलाइन क्लासेस होंगी। शायद कुछ रीज़न है, डीएम ऑर्डर था तो इस वजह से सारी नोएडा में जितने भी स्कूल हैं सभी की छुट्टियां हैं, ऑनलाइन क्लासेस हैं। तो रियान की जो ऑनलाइन क्लास है वो स्टार्ट हो गई है और बस यहाँ मैं लग गई हूँ चाय और नाश्ता में। तो गैस पे मैंने चाय रख दी है बनने के लिए और एक साइड मैं बनाऊंगी चीला। तो आज मैंने ब्रेकफास्ट में बना रही हूँ बेसन के चीला। तो बेसन का जो घोल है वो मैंने बना दिया है और ये देखिए पतला सा घोल बनाया है। इसमें मैंने प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्ची काट के डाल दी है, नमक डाली है, सूखी मिर्च डाली है मैंने, और बस इसका जो घोल है वो रेडी कर लिया है। और अभी गैस पे मैंने रखा है नॉन स्टिक तवा और इस पर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इसके बाद जो बेसन का जो घोल है वो डाल देंगे। तो ये देखिए मैंने बहुत ही ज़्यादा पतला घोल बना लिया है और इस तरह से इसको फैलाएंगे। तो ये ना बिल्कुल प्रॉपर गोल तरीके से नहीं आता है, तो जितना सा बन रहा था उतना मैं बनाती गई। और बस इसके बाद इस पे लगाएंगे ऑयल थोड़ा सा हल्का सा। और ये नाश्ता ना बहुत ही बढ़िया होता है, कम ऑयल में बन जाता है और टेस्टी भी होता है, हेल्दी भी होता है, सभी को बहुत पसंद आता है। और काफ़ी दिन हो गए थे बेसन का चीला मैंने नहीं बनाया था, तो आज बस मन हो गया बेसन का चीला खाने का, तो बस आज मैं नाश्ते में चीले बना रही हूँ। और यहाँ पे गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है कि कुछ भी बनाने का मन ही नहीं होता है, बस जल्दी से जो बन जाए वो मैं बना रही हूँ, क्योंकि जब कुछ भी बना लो, खाना बना लो या ब्रेकफास्ट बना लो, जब भी किचन में आते हैं ना, बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, गैस के पास खड़ा होना मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे जो चीला है वो सिक गया है और इसके साथ मैं लगा रही हूँ थोड़ी सी केचप। और ये जो प्लेट है ये मैंने दे दी रियांत को। तो सबसे पहले मैंने रियांत को नाश्ता दे दिया है क्योंकि रियांत की हो गई है ऑनलाइन क्लास स्टार्ट और अभी इनका है ब्रेक। तो हर क्लास के बीच में ना टेन टेन मिनट का ब्रेक मिलता है। तो अभी इनका ब्रेक था तो इसीलिए मैंने सबसे पहले रियांत को प्लेट दे दी है। तो ये अपना नाश्ता फिनिश कर लेंगे और इसके बाद मैं बाकी के चीले बनाऊंगी। तो बस सेम इसी तरह से सारे चीले मैं बनाऊंगी। पहले थोड़ा सा ऑयल लगाना है तवे पे और इसके बाद जो बेसन का घोल है वो मैं फैला दूंगी। तो ज़्यादा परफेक्टली नहीं बनते हैं क्योंकि ना इसमें प्याज वगैरह डली हुई है तो एकदम से गोल नहीं आ पाता है। तो बस जितना गोल बना मैंने उतना बना दिया है और बस इसके बाद इस पर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे ऊपर से ताकि जो चीला है वो अच्छे से सिक जाए। और मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको सेकना होता है, वरना ना जो चीला है वो जल जाएगा। और बस चारों तरफ मैंने ऑयल लगा दिया है और अब इसको दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। और एक साइड चाय भी बन गई है और अभी मैं प्लेट लगा रही हूँ रियान के पापा के लिए, तो इनको भी मैं नाश्ता दे दूँगी क्योंकि उनका भी जो ऑफिस है वो स्टार्ट हो गया है। तो नौ साढ़े नौ बजे दोनों लोग बिज़ी हो गए हैं, दोनों लोग बैठ गए हैं अपना अपना लैपटॉप खोल के। तो बस इनको भी मैंने प्लेट दे दी है, साथ में चाय दे दी है। और अब यहाँ मैंने ली है ब्रेड, जो नीचे वाली ब्रेड होती है ना मोटी मोटी सी, तो इसको कोई नहीं खाता है। तो इसका मैं बना रही हूँ ब्रेड चीला। तो इस पर इस तरह से जो बेसन का घोल है वो मैंने डाला, इसको तवे पे डाल दिया और इसके ऊपर से बेसन डालेंगे और इसको अच्छे से कवर कर देंगे। तो ये जो घोल है ना थोड़ा सा पतला था, अगर गाढ़ा होता है ना तो बढ़िया से ये कवर हो जाता है। और बस जो ब्रेड चीला है वो बन गया था। मैं ज़्यादा वीडियो शूट नहीं कर पाई हूँ क्योंकि रियांत को मैंने फ़ोन दे दिया था, उसका लैपटॉप बंद हो गया था तो उसने अपनी क्लास वगैरह करनी थी, तो इसलिए फिर ज़्यादा शूट नहीं कर पाए। और इसके बाद मैं कर रही हूँ लंच की तैयारी। तो आज मैं लंच में बना रही हूँ अरहर की दाल। तो यहाँ मैंने दाल को धुल के कुकर में डाल दिया है, इसमें मैंने नमक डाल दिया, एक टमाटर काट के इसी में डाल दिया है साथ के साथ, और इसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे, हल्दी डाल देंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, सारी चीज़ें डाल दी हैं। और अब इसको कुकर को रख देंगे गैस पे और बस दाल को पका लेना है। और अब मैं कर रही हूँ यहाँ पे तड़के की तैयारी। तो उसके लिए मैंने एक प्याज, हरी मिर्च वगैरह सब काट ली थी और तड़का पैन में मैंने सरसों का तेल डाला और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा इसके बाद मैंने जीरे से तड़का लगाया, हरी मिर्च डाल दी, कटी हुई कटा हुआ प्याज डाल दिया, कड़ी पत्ते डाल दिए और इसके बाद इसमें मैंने डाल दिए ड्राई मसाले थोड़े से और इसको अच्छे से भूनेंगे और इसके बाद इसको दाल में डाल देंगे और बढ़िया सा तड़का लग जाता है। और दाल भी अच्छे से गल गई है और बस इसमें जो तड़का है वो लगा देंगे। और दाल के साथ मैंने बनाए हैं चावल, तो चावल भी एक साइड बन गए हैं।
और ये चावल है ना मैंने बॉईल करके बनाए हैं, कुकर में नहीं बनाए हैं। और इसके बाद जितने भी बर्तन थे वो सारे बर्तन मैंने वॉश कर दिए हैं। और इसके बाद बारी आती है किचन को साफ़ करने की। तो सबसे पहले जो किचन का जो सिंक होता है इसको अच्छे से साफ़ करेंगे। तो डिश वॉश से मैं साफ़ करती हूँ। डिश वॉश से डेली साफ़ करते रहते हैं ना तो एकदम से साफ़ रहता है। अच्छे से मैंने डिश वॉश लगा दिया है, टैप वगैरह पे भी लगा दिया है, क्योंकि टैप वगैरह ना भी गंदा हो जाता है तो इसको डिश वॉश से साफ़ कर देते हैं। और इसके बाद गैस पे मैंने डिश वॉश लगाया और इसके बाद अच्छे से धुल देंगे पानी से। तो डिश वॉश से अगर हम अपने सिंक को साफ़ करते हैं ना तो अच्छे से हमारा जो सिंक है वो साफ़ हो जाता है, साइन मारता रहता है। और डेली साफ़ करते हैं ना तो ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ता है और सिंक साफ़ रहता है। और सिंक के आसपास की जो जगह होती है वो भी साफ़ रहती है और जो टैप है वो भी हमारा साफ़ रहता है। और पानी से धुलने के बाद मैंने लिया यहाँ पे एक सूखा कपड़ा और इसको अच्छे से पोंछ देंगे टैप वगैरह को, तो जो पानी के जो स्पॉट होते हैं वो नहीं बनते हैं और अच्छे से हमारा जो टैप है वो साफ़ रहता है और चमकता हुआ लगता है। और इसके बाद मैंने गैस को साफ़ कर दिया है, टाइल्स वगैरह भी अच्छे से पोंछ दी है, क्योंकि तड़का वगैरह लगाते हैं ना तो जो ऑयल के छींटे पड़ते हैं ना तो वो साफ़ हो जाते हैं। और जो किचन का जो सारा काम था वो हो गया है, किचन मेरी साफ़ हो गई है। और इसके बाद बारी आती है डस्टिंग की। तो सबसे पहले मैं डाइनिंग टेबल को साफ़ करूँगी और यहाँ पे रियान की चल रही है ऑनलाइन क्लास, तो मैं ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करूँगी। और जब भी ऑनलाइन क्लास होती है ना तो फिर मुझे बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है, तो बस मैं यहाँ अपना आराम से धीरे धीरे सारा काम कर रही हूँ। तो बस पहले मैं करूँगी पूरे घर की डस्टिंग और इसके बाद मैं बाकी की क्लीनिंग करूँगी। और इसी के साथ मैं अपनी इस वाली वीडियो का कर रही हूँ यहीं पे एंड। तो ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा? Bye bye and take care.